बिहार में लगतार शराब तसकर अपनी हरकतों से बाज नहीं आते हैं दानापूर्श शाहपूर पोलिस ने गुपत सूचना के अधार पर मंगलवार को शिवाला मोर पर छापिमारी कर कार में छुपा कर रखा हुआ 18 कार्टन 360 बोतल केन बियर बरामत किया है शाहपूर पोलिस को सुचना मिली कि शिवाला मोर के पास कार में शराब तसकरी के लिए ले जाया جा रहा है इसके बाद पोलिस से तुरित करते हुए आपको बताते हैं पोलिस ने तुरंट कारवई की हैं टीम कठित कर उगते जगे पर नाके बंदी सुरू कर दी है पॉलिस को देखकर एक बेंगॉल नमबर की कार संदिक दोस्ता में खड़ी है वो तसकर लेकर भाग गया है गारी की तलास ली गई उसमें 18 कार्टन यानी 360 बोतल के बियर बरामद हुआ है जिसके बाद उक्तिकार को जब्त कर पॉलिस थाने ले गई है थाने देख्षी उत्तमकुमार ने बताया है कि मंगलवार को गपत सोचना मिली कि शिवाल मोड पर सड़के नारे एक कार में बियर तसकरी की जा रही है सोचना के अधार पर पॉलिस ने शापे मारी कर कार से 18 कार्टन बियर जब्त किया है उन्होंने बताया है कि कार को जब्त किया गया है जब्त कार का नंबर बंगॉल लिस्टर्ड है उक्तिगारी के नंबर के अधार पर कार माली की पहचान की जा रही है दिख्षांस एडू टेक लाया है दिख्षांस सी लर्निंग है बने दिक्षांस का चैनल पार्टनर और अर्ण कड़े लाखों रुपे प्रती महीने चैनल पार्टनर बनने के लिए विजट कड़े www.dikshans.com जिसके आधार पर कार मालिक वाच चालक के पर उधमामला दर्स किया जाएगा तो आपको एक बार फिर से बता दें दानापुर शापूर परलस ने गुपत सूचना के आधार पर बंगलवार को शिवाला मोड पर छापे मारी कर कार में छुपा कर रखा हुआ जिसके बाद पुलिस ने तुरंत कार वे करते हुआ टीम गठित कर रोकते जगे पर नाके बंदी शुरू कर दी पुलिस को देखकर एक बंगल नंबर की कार संदिक दोस्ता में खड़ी थी पुलिस को देख तसकर कारी छोड़ कर फरार हो गए कार की जब तलाश ले गए तो उसमें 18 कारटन यानि 300 सार बोतल केन बरामत किया गया दिक्षांस एडू टेक लाया है दिक्षांस डिजिटल क्लास दिक्षांस डिजिटल क्लास का उपयोकर शात्र बना सकते हैं पढ़ाई को बेहद आसान और मज़ेदार दिक्षांस डिजिटल क्लास को स्कूल में बैठ कर देखना है तो पेंड्राइब और स्मार्ट टीवी वनेगा सही माध्यम चलिए अब ये भी जानते हैं कि दिक्षांस डिजिटल क्लास का फ्री स्ट्रक्चर क्या होगा अगर आपको डेमो करना है तो उसके लिए आप दिक्षांस डिजिटल क्लास के यूटूब चैनल को विजिट कर सकते हैं हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब और फेस्बुक पेज को लाइक करना ना भूले धन्यवाद